हेलो क्लास इलेवेंथ स्टूडेंट्स, चलिए अब हम दूसरी बुक जो आपकी है snapshot, उसका फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट कर लेते हैं। और उसका फर्स्ट चैप्टर है the summer of the beautiful white horse. ये विलियम सैरोन की लिखी हुई शॉर्ट स्टोरी है। और थोड़ा बैकग्राउंड देख लेते हैं। This story is about two poor Armenian boy who belong to the tribe whose hallmark are trust and honesty. ये कहानी दो गरीब लड़कों, आर्मेनियन लड़कों की है, जो कि ऐसे ट्राइब को बिलोंग करते थे जिनकी, जिनका मुख्य निशा, निशानी या जिनकी पहचान जो होती है वो क्या हो, क्या थी? ट्रस्ट यानी विश्वास और ऑनेस्टी यानी ईमानदारी। ये दो चीज़ों के लिए ट्राइब जानी जाती है। चलिए देखते हैं स्टोरी क्या है। One day back there in the good old days when I was nine and the world was full of every imaginable kind of magnificence and the life was still a delightful and mysterious dream, my cousin Murad, who was considered crazy by everybody who knew him except me, come to my house, house at four in the morning and woke me up, tapping on the window of my room. एक पीछे पिछले दिनों की बात है, बहुत अच्छे वो समय बहुत ही अच्छा था और उस समय मेरी उम्र नौ वर्ष की थी और जितने सपने देख सकते थे उस उम्र में वो सब अच्छे अच्छे सपने दिमाग में चलते रहते थे और ज़िंदगी बहुत खूबसूरत थी, बहुत रहस्यमयी ड्रीम सपने की तरह है ना। ज़िंदगी बहुत खूबसूरत भी थी और अभी भी चूँकि नौ वर्ष के थे तो स्वाभाविक है जो सपना था वो बड़ा ही आकर्षक, बहुत ही सुंदर था। इनका एक कज़न था जिनका नाम था मुराद, एंड जिसको सब लोग बहुत क्रेज़ी समझते थे, लेकिन इनको पता है कि उनके सिवा उसको और कोई इतने अच्छे से नहीं जानता था। एक दिन सुबह सवेरे चार बजे सुबह वो उनके घर आया और इनको खिड़की पर टैप करके, थपथपा कर, आवाज़ करके इसको जगाया। इनके कमरे की खिड़की पर थपथपाया और इनको जगाया। आराम, ही सेड, उसने आवाज़ लगाई, Aram. I jumped out of bed and looked out of the window. ये कूद कर खड़े हुए अपने बिस्तर से और खिड़की के बाहर देखा। I couldn't believe what I saw. जो कुछ भी मैंने देखा उस पर तो मुझे विश्वास ही नहीं हुआ। It wasn't morning yet. चार बजे तो बहुत ज़्यादा सुबह रह का टाइम होता है, तो अभी उजाला तो नहीं हुआ था। बट it was summer, चूँकि गर्मी का दिन था इसलिए चार बजे भी हल्का सा उजाला होना शुरू हो जाता, धुंधलका शुरू हो जाता है। With the daybreak, not many minutes around the corner of the world, it was light enough for me to know I, I wasn't dreaming. और सुबह का बिल्कुल ही उजाला होने में कोई बहुत ज़्यादा देरी नहीं थी, कुछ ही मिनटों की देर थी, लेकिन था कि ये जहाँ रह रहे थे वहाँ पर इतना उजाला तो हो ही गया था कि इन्हें ये समझ में आ जाता कि ये सपना नहीं देख रहे हैं बल्कि सच्चाई देख रहे हैं। My cousin Murad was sitting on a beautiful white horse. इन्होंने क्या देखा कि इनका कज़न मुराद जो है वो एक खूबसूरत सफ़ेद घोड़े पर बैठा हुआ है। I stuck my head out of the window and rubbed my eyes. तो इन्होंने अपना सिर खिड़की से बाहर निकाला, अपनी आंखें रगड़ी देखने के लिए कि ये सच है या सपना है। Yes, he said in Armenian. तो अर्मेनियन भाषा में उसने कहा कि हाँ, it is a horse, ये घोड़ा ही है। You are not dreaming, तुम सपना नहीं देख रहे हो। Make it quick if you want to ride. और अब जल्दी करो अगर तुम हॉर्स राइडिंग करना चाहते हो। I knew my cousin Murad enjoyed being alive more than anybody else who had ever fallen into the world by mistake. Cousin Murad जो थे इनके, इनको ज़िंदगी का मज़ा लेने का बहुत ही, ज़िंदगी का मज़ा लेने में बड़ा आनंद आता था। शायद दुनिया में कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं हुआ होगा गलती से भी जिसे ज़िंदगी को एंजॉय करने का इतना ज़्यादा मतलब आकर्षण था। But this was more than even I could believe. लेकिन ये तो कुछ ज़्यादा ही हो गया कि इनको विश्वास नहीं हो रहा था कि मैं जितना विश्वास कर रहा था उससे कहीं ज़्यादा ही ये हो गया था। यानी कि जितना मज़ा लेना चाह रहे ज़िंदगी का और और तरह के जितने तरह के मज़े लेते थे इनके कज़न मुराद, वो वो सब तो ठीक था, लेकिन ये कुछ ज़्यादा ही हो रहा था। घोड़े पर बैठे हुए हैं। In the first place my earliest memories had been memories of horses. और जहाँ तक कि इनकी अपनी बात है, सबसे पहले अगर मैं दिमाग में कुछ होता था तो वो घोड़े होते थे। And my first longing has been longing to ride. और पहली जो मन की इच्छा इनकी थी वो यही थी कि इनको हॉर्स राइडिंग करने के लिए मिले।
This was a wonderful part ये तो बड़ा ही अच्छी, बड़ा ही अच्छी बात थी कि इनके पास एक घोड़ा था। लेकिन ये कल्पना तो नहीं, ये घोड़ा तो अभी इन्होंने देखा है ना, पहले तो बस कल्पना में होता था कि मुझे हॉर्स राइडिंग करना है। ये तो कल्पना करना तो बहुत अच्छी बात थी। In the second place we are poor लेकिन मुश्किल ये था कि ये बहुत गरीब थे, एक घोड़ा रखना अफोर्ड नहीं कर सकते थे। This was a part that wouldn't permit me to believe what I saw इसीलिए जब उन्होंने मुराद को एक घोड़े पर, सफ़ेद घोड़े पर बैठे हुए देखा तो इनको विश्वास नहीं हुआ कि हम जैसे गरीबों के पास घोड़ा कहाँ से आ सकता है। वी आर पुअर हम गरीब हैं। We had no money हमारे पास पैसा भी नहीं है। Our whole tribe was poverty stricken even हम ही नहीं, हमारा पूरा ट्राइब जो है, वो सब के सब, पूरे, पूरा कुनबा जो है, वो सब के सब क्या है, गरीब है। Every branch of the Garoghlanian family was living in the most amazing and comical poverty in the world. ये जो गैरोगेलेनियन ट्राइब है, ये परिवार, ये सब के सब बड़ी ही गरीबी में दिन गुजार रहे हैं। बड़ी ताज्जुब की बात है कि और बड़ी हँसी भी आती है कि हमारी गरीबी जो है कभी गई ही नहीं, हमेशा ही हम गरीब ही रहे हैं। Nobody could understand where we have got money enough to keep us with food and our bellies, not even the old man of the family. और सबसे अजीब बात ये भी है कि किसी को आज तक ये कोई भी नहीं समझ सका ये बात कि हमारे पास इतना पैसा कहाँ से आ जाता है कि हम जो है अपना पेट भर लेते हैं। और सच्चाई तो यह है कि अब हमारे परिवार के बहुत बूढ़े बुजुर्गों से भी पूछोगे कि कैसे हमारा परिवार चल जाता है, कि हमें खाने के लिए मिल जाता है, तो वो भी नहीं बता पाएगा कि हम कहाँ से ऐसे ये सब मैनेज कर लेते हैं। Most important of all though we were famous for honesty और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात ये थी कि हम हम ईमानदारी के लिए बहुत प्रसिद्ध थे। We had been famous for our honesty for something like eleven centuries ग्यारहवीं शताब्दी से लेके अब तक हम बस एक ही चीज़ के लिए फेमस हैं, वो है हमारी ईमानदारी के लिए। Even when we had been wealthiest family in in what we like to think was the world उस समय हम लोग बड़े अमीर हुआ करते थे, है ना? उस समय बहुत अमीर हुआ करते थे, फिर भी हमें ईमानदारी भरी थी। We were proud first हम, हमें बहुत गर्व है। ऑनेस्ट वी नेक्स्ट उसके बाद हमें हमें अपने परिवार पर गर्व है, हम पर अपने आप पर गर्व है, फिर ईमानदारी ईमानदारी के लिए हमें अपने ट्राइब पर गर्व है। And after that we believe in right and wrong क्योंकि हम सही और गलत समझते हैं। And none of us would take advantage of anybody in the world, let alone steal. और कोई भी इसका फ़ायदा नहीं उठाता है, चोरी करना तो बहुत दूर की बात है। किसी भी सिचुएशन में किसी भी व्यक्ति का कभी भी किसी हमारे ट्राइब के किसी भी व्यक्ति ने फ़ायदा उठाने की कोशिश नहीं की है। और चोरी करना तो बहुत दूर की बात है, चोरी तो हमने कभी की नहीं। Consequently even though I could see the horse, हालाँकि मैं सामने में घोड़ा देख रहा था, सो मैग्निफिसेंट, इतना खूबसूरत था घोड़ा वो। Even though I could smell it, उसकी उसकी स्मेल आ रही थी घोड़े की, सो लवली, बहुत अच्छी थी। Even though I could hear it breathing, और घोड़े के सांस लेने की आवाज़ सुनाई पड़ी थी, पड़ रही थी। सो एक्साइटिंग, मैं बहुत एक्साइटेड हो रहा था देखकर। I couldn't believe the horse had anything to do with my cousin Murad, लेकिन मुझे ये विश्वास नहीं कर नहीं सका कि मेरे कज़न मुराद से इसका कुछ लेना देना है। With me or with any of other any other member of our family. न मुझसे कोई लेना देना है, न ही परिवार के किसी अन्य सदस्य से लेने लेना देना है। घोड़ा इनके पास था नहीं, कहाँ से आ गया इनके कज़न के पास ये घोड़ा, इसके बारे में ये सोच रहे हैं लगातार। Murad couldn't have bought the horse, ये खरीद तो सकता नहीं था घोड़ा, इतना पैसा तो इसके पास था ही नहीं कि वो घोड़ा खरीद सकता। And if he he couldn't have bought it, he must have stolen it. और अगर इसने खरीदा नहीं है, even couldn't have bought it, यानी इसने खरीदा नहीं है, इसका मतलब कि इसने चुराया है कहीं से। And I refuse to believe he had stolen it. और मेरा मन, चूँकि हमारा ख़ानदानी ये चल रहा है परंपरा हमारे परिवार में कि हम लोग बहुत ईमानदार रहे हैं, चोरी कर, करने का तो सपने में भी नहीं सोच सकते। वैसे में ये मुराद के पास एक घोड़ा है और इसने ये तो ख़रीद तो सकता नहीं है, मैं जानता हूँ, लेकिन अगर ये चुरा कर लाया तो मुझे मेरा मन विश्वास नहीं कर रहा था कि ये चुरा चुरा सकता है घोड़ा, क्योंकि हमारे ख़ानदान में चोरी करने का रिवाज ही नहीं है। No member of the Garoghlanian family could be a thief. Garoghlanian family का तो कोई भी व्यक्ति चोर हो ही नहीं सकता। I stared first at my cousin and then at horse. इसलिए सामने में जब इनका कज़न खड़ा था तो एक बार घूर कर इन्होंने घोड़े को देखा, फिर कज़न को देखा। And there was a pious stillness, चारों तरफ बड़ी पवित्र शांति थी। And humour in each of the humour in each of them which on the one hand delighted me and on the other frightened me. और हंसी की बात इसलिए थी कि एक तरफ तो मुझे बड़ा आनंद आ रहा था घोड़े को देखकर, लग रहा था कि वाह आज तो मुझे हॉर्स राइडिंग करने का मौका मिलेगा, इतने पुराना सपना पूरा हो जाएगा। और दूसरी तरफ डर लग रहा था कि भाई कहीं चोरी करके तो नहीं लेकर आया घोड़े को, तो हम सब फंस जाएंगे, बदनामी होगी वो अलग।
Murad, I said, where did you steal this horse? लेकिन बड़ी हिम्मत करके उन्होंने पूछ ही लिया कि मुराद ये बताओ कि घोड़ा तुमने कहाँ से चुराया? Leap out of the window, he said, if you want to ride. बजाय इनके प्रश्न का जवाब देने के मुराद ने इनको कहा कि तुम खिड़की से कूदो और घोड़े पर आकर बैठ जाओ। It was true then. ये तो सच है। इन्होंने सोचा कि इग्नोर कर दिया मेरे क्वेश्चन को, इसका मतलब कि इसने चुराया है कहीं से। He had stolen the horse, इसने घोड़े को चुराया है। And there was no question about इस, इसमें तो कोई शक नहीं लग रहा। He had come to be invite me to ride or not as I choose. और मुझे इनवाइट करने आया है, मैं अगर राइड करना चाहता हूँ तो करो, नहीं करना चाहता तो नहीं करो। Well, it seemed to me stealing a horse for a ride was not the same thing as stealing something else, such as money. लेकिन इनको ये तो बच्चे, ये भी बच्चे ही थे नौ साल के, तो इनके दिमाग में ये चल रहा था कि घोड़ा चुराना तो वैसा चुराना नहीं होता किसी का घोड़ा चुरा के ले आए, नहीं, अगर हॉर्स राइडिंग के लिए किसी घोड़े को चुराया है, किसी दूसरे व्यक्ति के घोड़े को चुरा लिया है, तो ये तो चोरी नहीं होगी। वैसी नहीं होती ना कि जैसे आपने पैसा चुरा लिया किसी का। For all I knew maybe it wasn't stealing at all. और मुझे लग रहा था कि नहीं, ये चोरी तो नहीं हो सकती। If you were crazy about horses, अगर आप हॉर्स हॉर्सेस के पीछे पागल हो, the way my cousin cousin Murad, जिस तरह से मेरा कज़न मुराद घोड़ों के पीछे पागल था, I were I were it wasn't stealing. मैं मुझे ऐसा लगता है कि चोरी तो नहीं है बिल्कुल। It wouldn't become stealing until the offer to sell the horse. ये चोरी तभी कहलाएगी जब वो ये घोड़े को बेचेगा और उसे पैसा लेगा। Which of course I know he would never do, जिसके बारे में मैं जानता था कि सचमुच ये काम तो ये नहीं कर सकता। Let me put on some clothes, I said. तो इन्होंने अपने भाई को कहा कि भाई रुको, मैं थोड़े कपड़े पहन कर आता हूँ। All right, he said, but hurry. उसने कहा जल्दी करो, ठीक है तो आप कपड़े पहन लो लेकिन जल्दी करो। I leaped into my clothes, ये कूद कर अपने घोड़े तक, अपने कपड़े तक पहुँचे और कपड़े पहन लिए। I jumped down to the yard from the window, और खिड़की से ये अपने आंगन में कूद गए। Leaped up on the horse behind my cousin Murad, और कूद कर अपने कज़न मुराद के पीछे घोड़े पर बैठ गए। तो आगे का चैप्टर हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए।